नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे पतंजलि की दिव्य गिलोय घनवटी के बारे में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं ना सिर्फ आपके साथ में पतंजलि दिव्य गिलोय घनवटी का HONEST REVIEW प्रेजेंट करूंगी, बल्कि मैं आपके साथ में अपना पर्सनल experince भी शेयर करूंगी जो मुझे गिलोय घनवटी का सेवन करने के बाद हुआ। तो दोस्तों, मेरा पर्सनल experince जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। दोस्तों, आयुर्वेदा में giloy एक बहुत ही महत्वपूर्ण हर्ब के रूप में जानी जाती है और इसी वजह से इसे अमृता भी कहा जाता है। अमृता यानी कि अमृत के समान। दोस्तों, मेडिकल की भाषा में इसे टिनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया कहा जाता है। तो अब बात करते हैं कि giloy के ऐसे क्या बेनिफिट्स हैं जिसकी वजह से ये इतनी महत्वपूर्ण है। दोस्तों, giloy एक बहुत ही बढ़िया immunity बूस्टर हर्ब है। दोस्तों, giloy का नंबर वन बेनिफिट ये है कि ये हमारी बॉडी में इम्यूनोमॉड्यूलेटर के रूप में काम करती है, यानी कि giloy हमारी बॉडी में इम्यून रिस्पॉन्स को भी परिवर्तित कर देती है। तो कोई भी व्यक्ति जिसकी immunity बहुत ही कमजोर हो, बहुत ही वीक हो, और कोई भी व्यक्ति जो कि immunity को बढ़ाना चाहता हो, उसे आज से ही giloy का सेवन शुरू कर देना चाहिए। दोस्तों, खास तौर पे ऐसे व्यक्ति जिन्हें आए दिन सर्दी जुकाम खांसी लगी रहती है, ऐसे व्यक्ति को giloy का सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिन्हें जरा सा मौसम बदलते ही सर्दी जुकाम हो जाता है, उनकी immunity बहुत ही कमजोर होती है। तो अपनी बॉडी में immunity रिस्पॉन्स को परिवर्तित करने के लिए और बढ़ाने के लिए ऐसे व्यक्तियों को तुरंत ही giloy का सेवन शुरू कर देना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, giloy में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर में एजिंग के प्रोसेस को बहुत स्लो कर देते हैं। जो लोग giloy का सेवन रोजाना करते हैं, ऐसे व्यक्तियों में एजिंग प्रोसेस काफी धीरे हो जाता है, जिस वजह से उनके चेहरे पर समय के साथ में आने वाली झुर्रियों का प्रोसेस भी काफी धीरे हो जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा हमेशा खिला हुआ दिखे, आपके चेहरे पे चमक रहे और झुर्रियां बहुत ही कम हो, यहाँ तक कि आपके फेस पे समय का कोई प्रभाव ही ना पड़े, तो आप आज से ही giloy का सेवन शुरू कर दीजिए, क्योंकि giloy आपके स्किन पे एजिंग के प्रोसेस को काफी धीरे कर देगी। इसके अलावा दोस्तों, giloy हमारे शरीर में सेल्स को रेजुविनेट करती है, हमारे शरीर में और सेल्स में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाती है, हमारे खून को साफ करती है, हमारे शरीर में व्हाइट ब्लड सेल्स और रेड ब्लड सेल्स के फंक्शन को बहुत ही बेहतर करती है और साथ में ही हमारे शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या को भी बढ़ाती है। इसीलिए दोस्तों, किसी भी गंभीर रोग के होने पर जहां पे हमारे शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या कम होने लगती है, जैसे कि डेंगू, चिकनगुनिया या मलेरिया, ऐसे रोगों में giloy का सेवन करने को कहा जाता है। तो दोस्तों, कोई भी ऐसा रोग जिसकी वजह से हमारे शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या कम होने लगे, या फिर कोई ऐसा रोग जिसमें हमें अपने immunity को बढ़ाने की जरूरत हो, इन दोनों ही कंडीशंस में giloy का प्रयोग करना अनिवार्य हो जाता है। दोस्तों, आयुर्वेदा के अनुसार giloy हमारे शरीर में वता दोषा को शांत करती है, कपा दोषा को कम करती है और पिता दोषा को डिटॉक्सिफाई करती है। दोस्तों, giloy हार्ट पेशेंट्स के लिए, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, पीसीओएस पेशेंट्स के लिए या फिर हाई कोलेस्ट्रॉल वाले पेशेंट्स के लिए भी काफी ज्यादा अच्छी मानी गई है। अगर आपको किसी भी तरह का क्रॉनिक फीवर हो, आपको बहुत ज्यादा प्यास लगती हो, जनरल थकान या कमजोरी रहती हो, आपके जोड़ों में दर्द रहता हो या फिर आपके हाथ पैर में सूजन रहती हो या immunity से रिलेटेड आपको कोई इश्यू हो या फिर आपको सर्दी जुकाम कफ हो या आपको भूख बहुत कम लगती हो या आपको किसी भी प्रकार का लिवर डिसऑर्डर हो, इन सभी कंडीशंस में आप गिलोय घनवटी का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि मेरा पर्सनल experince गिलोय घनवटी के साथ में क्या रहा। दोस्तों, आज से कम से कम पंद्रह साल पहले मैंने फर्स्ट टाइम giloy ghanvati का सेवन करना शुरू किया था और उस समय मैं इसका सेवन रेगुलर किया करती थी। सर्दी जुकाम तो एक आम बात हो गई थी, इसके अलावा किसी न किसी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन या फिर कोल्ड या फिर सीवियर कफ एंड फीवर, तो उस समय मैं अपनी immunity से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी जब मैंने फर्स्ट टाइम giloy का सेवन करना शुरू किया। दोस्तों, जब मैंने इसका सेवन शुरू किया उस समय तो मुझे उसके कोई भी बेनिफिट्स नज़र नहीं आए, लेकिन मैंने ये नोटिस करना शुरू किया जैसे कि पहले मुझे हर पंद्रह दिन में या बीस दिन में कोल्ड एंड कफ होता था, अब उसकी ड्यूरेशन बढ़ना शुरू हो गई, यानी कि अब मुझे एक या डेढ़ महीने बाद कोल्ड एंड कफ होने लगा और जैसे जैसे मैं इसका सेवन करती गई वैसे वैसे वो ड्यूरेशन और भी ज़्यादा बढ़ती गई और फिर एक समय ऐसा आ गया कि मुझे हर दो या तीन महीने में एक बार ही कोल्ड एंड कफ होता था और इसकी एक गोली का सेवन रोजाना करने के बाद से एक टाइम ऐसा आ गया कि मुझे कोल्ड एंड कफ होना बिल्कुल बंद हो गया। यानी कि अगर मैं आज की बात करूँ तो आज मुझे कोल्ड एंड कफ चार या पाँच सालों में एक बार होता है। तो दोस्तों, इसमें तो कोई शक नहीं है कि इसने immunity को बढ़ाने में मेरी काफ़ी मदद की है और मैं immunity को बढ़ाने के लिए ही इसे हाईली रिकमेंड करती हूँ। दोस्तों, आपको पतंजलि की गिलोय घनवटी की साठ गोलियां सौ रुपए में किसी भी पतंजलि फार्मेसी स्टोर से बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। तो आप चाहे तो आप भी इसे यूज करना शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हुआ तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिए। और साथ में दोस्तों, ये वीडियो और जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए ताकि मेरी New Video का अपडेट सबसे पहले आप तक आए। तो तब तक दोस्तों अपना ध्यान रखिए। Till then you guys take care, have a good day, bye bye.